यह एलोवेरागा पेड केचन में किशने रखा है रखने में सरम भी नहीं आई है एक तो जट जरा शी केचन है उसे में केचेर केचेर पेचेर केचेर आप और लोग बताओ मेरी बेहनों यह किचिन में रखने वाली चीज हमें और अपकता मैं मुझे बरतन-दुलिय। लोकोद डीदी को बताती हैं यह न पर ललोकत समुला रही हूँ तुझा नअरे है पता दीजित कंभने कोई किया सुझार कर दो किया है मुझे टुर्वर ला जए है ब Arg pat तब प्रियर चाली जाए यहां से बकवास मत कर मुझसे मुझे न तुसे कोई बाती नहीं करनी है मैं सब जानती हूँ जब दी आगे आगे घुस-बुस कराती है और मैं करती हूँ तुझे कौन सा उखार चड़ जाता है जो जाता है तब तुम जाती है कि इसने कह दिया मैं के साथ काम कर आती हूं मैं तो आप के साथ पार हैं रोज रोज हो जाता है कर दो आज कई कर देंगे परसो कर ते में को था महुरा यह अच्छल नहीं लग रहा है कि वी अभी तक नाने यहां हो हम तो आपको बातरूम में बुला रहे थे क्या होगे अप्रिया हम अभी कहा गए हैं बोल रहे दिनाने के लिए फिर याद आया कि यह थोड़ा सा पड़ा है यहां पर जानबर आनबर बंद जाते हैं साम को साब सफाई रहती अच्छा रहता है उसी कचोंदन में बं कि अपना जो भी कर रही हूं बुला रही थी बड़ी तेट तेश गला फाड़ पाड़ के हमने पूझा क्या है तो करी जा तो दीदी की चमची है तो उससे दो बाती नहीं करनी है उनको बुला खेला है तो गए बातरूम में आप थी नहीं हमने का देखें दरा कहां यह दे और कोई काम नहीं अभी देखना अगर खाना बनाना पड़ गया ना ऐसा खाना बनाएगी कि न तो गाय भैस को तक पसंद नहीं आएगा बेमन का काम करती है पूरे दिन बेमन का बहुत सही क्या बात है तभी तो हम सोचे कि यह प्रियाव दीदी क्या मिलके चुकरिया में गड़ पोर रही है बताओ दोनों एक ही थाली की चट्टी बट्टी हो क्या हो गया चुती चट्टी बट्टी क्या बोल रही है हमने पूरा बनाते है फिर क्यों बोलते हैं उसे बनाने के लिए वो तो चलो सब छोड़ो रसोई घर में जाके वो क्या बूलते हैं उसको एलो बेरा किस ने रख दिया है हम बरतन धुलने गए हुआ पर जगे खड़े होने के लिए नहीं उपर से एलो बेरा का गवला रख दिया है तो हमसे क्यों कह रही हो माजी ने रखा माजी से जाके कहो जब देखो तब तानसाई हमसे दिखाती हो एक बात सुन लो चोटी हमसे उची आवाज में बात मत किया करो बहुत दिन होगा है सुनते सुनते जब देखो तब होता है चलो चोटी बैन है चलो चोटी बैन है चोटी बैन के दिमाग सरग में है थोड़ा तमीज से बात करना सीख लो हम बोलते नहीं इसका मतलब यह नहीं कि तुम कुछ भी बोलती रहोगी गुस्सा करना हमें भी आता है इतना ना हास बार फैकना आखे च करो का देखा करो मैं बल्कुल हमें चंची बोल रहे हम क्यों कि सी की चंची हमारे लिए तो आप दोनों बराबर हमें हमें तो बिल्कुल पसंद नहीं हो दो हमें बहुती पुरा लगता है इसलिए चीची पीपी की बच्थेelles में खुद काम करते हैं । कि कोई कहना पाए तुमंहीं तो माननों प्रिया बाकिं हम भी ठrium Empire जब देखो तब इनम थी मानंहीं मानन गई तुम्हे इतनी भी तमीज नहीं है मैं तुम से बड़ी नहीं हम तो यह सोचते हैं चलो मेरी बहन है चोटी है मेरी सगी बहन होती वह कभी थी बत्तमीची से बात नहीं करती नहीं लड़ती जगड़ती जितना तुम लात लगाए हो ना कोई नहीं है घर में ऐसा दादी माजी जिनको बोलना चाहिए वह भी नहीं बोलती है पता नही मतलब आप हमारे उपर हाथ उठाएंगी, याद कार आपको किस ने दिया, मनुवर जी ने एक थपड मारा था हमें, आपको पता है, दादी ने क्या किया था उनके सार? याद तो होगा, कि याद दिलाऊं? मनुहर जीने न, थपड कर्मों के अंसार मारा था जैसे तुम्हारे करम है, वैसे उनने थपड मारा था और तुम सोच रही हो कि दादी हमें मुर्गा ये मुर्गी बनाएंगी न तो इस सपना देखना बंद कर देना कि हम तुम पे थपड जड़े हो दादी हमें मुर्गा बना देंगी उल्टे तुम ही बनवा देंगे, हम तुमारी हरकते बताते नहीं है नहीं तो तुम डेली मुर्गा बनाई जाओगी समझ गई? तो जित्ता धिमाग चला रही हो न, ये चलाना छोड़ दो और सुनो, अगर हम बाहर का काम करेंगे तो पूरा घर के अंदर का करोगी अगर हम अंदर का करेंगे तो बाहर का करोगी अगर तुम्हें अपनी अकड में ही रहना है न, तो अब देखो अब हम क्या करते हैं देख लिया बहुत दिन और यह भी बना लिया कि चलो बहन है बहन है कि दुस्मन छाए जा रही हमको जब देखो तब ताना साई जब देखो ताना साय अरे ऐसा लगता है कि जैसे कि नोगुल कोई बैलू नहीं है भर में बस तुम ही महरानी हौँ अरे आगे आगे काम करते हैं, इसका मतलब यह नहीं कि तुम्हारी बाते भी सुनेंगे, अपने ते बार अपने पास में रखना, एक सेकेंड में उतार के रख दूँगी, चलो ठीक है, अभी तो मैं जा रही हूँ खाना बनाने, बाद में देखती हूँ तुम्हे, अभी फे देखा दीदी, कितना छोटी दीदी बोलती है, एक सांस में इनके घले में फंदा भी नहीं लगता है, इस सांस भी ले ले, चल प्रिया मुझे क्या करना है, इतना अच्छा खासा दिमाग तो सब खराब हो गया, कोई बात नहीं है, माजी से बात करनी पड़ेगी, इसके ब बनाओंगी, कतोरा भर भर सब खाएंगे, ठोशने को, आज दालूंगी एक किलो लाल मिर्ची, हर जगे से धुगा न निकाला तो कुछ न किया, जतना मुझा रावरा करती घूमेंगी, नाक लारेक किये, नमक, नमक तो ऐसा डालूंगी, घाना बनवाना ही बंद कर देंग किती बड़ी कोपिस्टार बनी घूम रही है, बेलकोल एकदम से अम्मा जी ने खाने में तारीप क्या कर दिये कि दिमागी खरार हो गया है, हम खाने ही नहीं बना पाते हैं, देखो दादी के लिए मा जी के लिए अच्छा खाना बनाओंगी, पापा जी के लिए इन दोनो के लिए ऐसा खाना बनाओंगी, जिंदकी में बोलेंगी ने की खाना बना दो, मेरी जान की दुस्वन बनी है, यही लड़ाई लगवाती है, यही मुझे पिटवाती है, बड़ी आएं कहींगी तमासे बात, तमासा बता रहेंगे मुझसे, भाड में जाएं कर्या कुरिया बरतन, इकड़ाई बड़ाई मुझसे न धुली जाएगी, जिसको धुली हो धुले, मैं तो खाना बनागे रख दूँगी बस,